प्यारे बच्चों, कैसे हो सब? सब अच्छे होंगे? तो चलिए आज का हम अपना अध्याय आरंभ करते हैं। आज हम अपने अध्याय में पढ़ेंगे छह ऋतुओं के बारे में, जो हमारे देश में बारी बारी से आती हैं और अपनी सुंदरता को बिखेरती हैं। तो उन ऋतुओं के बारे में हम पढ़ते हैं। चलिए हम अपना अध्याय आरंभ करते हैं। षड ऋतुवः, छह ऋतुएँ। अस्माकं देशे वसन्तः, ग्रीष्मः, वर्षा, शरदः, हेमन्तः, शिशिरा इति षड् ऋतवः भवन्ति। हमारे देश में वसंत, ग्रीष्म, गर्मी, वर्षा, शरद, हेमंत और शिशिर, ये छह ऋतुएँ हैं हमारी। ते सब विशेष गुणे भारत मातु श्रृंगारम कुर्वन्ति। ये सभी अपने विशेष गुणों से, अपने अलग अलग गुणों से भारत मातु, भारत माँ का श्रृंगार करती हैं, भारत माँ को सजाती हैं। यदा चैत्र वैशाख मासस्य आगमन भवति तदा वसंत ऋतु आगच्छति। जब चैत्र और वैशाख का महीना आता है तब आती है हमारी सबसे प्रिय ऋतु वसंत ऋतु। तदा वातावरणम समशीतोष्णम भवति। तब क्या होता है, वातावरण में थोड़ी थोड़ी गर्माहट होती है। शीतलम मंद सुगंधित समीर वहती। ठंडी और धीरे धीरे सुगंधित खुशबूदार हवा धीरे धीरे बहती है। वृक्षाः पशु पक्षिणः प्रमुदिता भवन्ति। पेड़ों पर पशु और पक्षी भी क्या है, खुश होते हैं। वने उपवने विविधानि पुष्पाणि विकसन्ति। वन में और बगीचों में अनेक प्रकार के फूल खिलते हैं। कब खिलते हैं? वसंत ऋतु में। वृक्षा नव पल्लवानि धारयन्ति येषां गन्धः स्वास्थ्याय लाभप्रदा भवन्ति। पेड़ों के नए नए पत्ते, जो पेड़ हैं वो क्या है, नए नए पत्ते उन पर आ जाते हैं, नए नए पत्तों से पेड़ ढक जाते हैं। येषां गंधा, तो नए पत्ते आने से उनकी जो गंध निकलती है, जो उनकी खुशबू निकलती है, वो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभकारी होती है। हमारे स्वास्थ्य के लिए वो बहुत अच्छे होती है। वसंते भ्रमणम पथ्यम इति उक्ति प्रसिद्धा अस्ति। वसंत के समय हमें घूमना चाहिए, यह उक्ति प्रसिद्ध है। यह कहावत है कि वसंत के मौसम में हमें अवश्य घूमना चाहिए। अस्मिन् ऋतौ सर्वे ऋतवः सेवार्थम आगच्छन्ति। इस ऋतु में के बाद सभी ऋतुएँ सेवा के लिए आती हैं। सभी ऋतुएँ फिर इस ऋतु के बाद में बारी बारी से हमारे देश में आती हैं और हमें उनका क्या होता है, लाभ ही होता है।
अतः अयम ऋतुराज वसंत इति कथ्यते। इसीलिए वसंत को ऋतुओं का राजा कहा जाता है। क्यों? सारी ऋतुएँ वसंत के बाद आती हैं। सबसे पहले कौन सी ऋतु आई? वसंत ऋतु। तो इसलिए वसंत को हम क्या कहते हैं? ऋतुओं का राजा। यदा ज्येष्ठ आषाढ़ मासो आगच्छत्, जब जेठ और आषाढ़ महीना आता है, तदा ग्रीष्म ऋतु आगच्छति, तब आती है गर्मी की ऋतु। आकाशे सूर्य तपती, आकाश में सूर्य तपता है। तस्य तेजसा पृथ्वी उर्वरा भवती, उसके तेज से पृथ्वी उपजाऊ होती है। जो हमारी धरती है वो क्या है? उपजाऊ होती है, उसमें फ़सल उगने लगती है। अस्माकं शरीरे संचितं रोगकारकं विषम सौदे रूपेण बहिर्गच्छति। अस्माकं शरीरे, हमारे शरीर से पसीने के रूप में, पसीने के रूप में जो जहरीले पदार्थ होते हैं वो हमारे शरीर से बाहर निकलते हैं। अब गर्मी होती है, सूर्य बहुत तेज रोशनी के साथ चमकता है और इतनी गर्मी होती है कि हमें पसीना आता है और पसीने आने से क्या है, जो हमारे शरीर के जो विषैले पदार्थ हैं वो बाहर निकल जाते हैं। यदा श्रावणे भाद्रपदे मासो आगच्छत् तदा ऋषु वर्षा ऋतु आगच्छति। जब सावन और भाद्रपद का महीना आता है तब आती है हमारी वर्षा ऋतु। सब जलधार भी वर्षा पृथ्वी सुजला करोति। सब जगह पानी होकर वर्षा, जो वर्षा से सब जगह जब पानी भर जाता है तो यह हमारी पृथ्वी को, हमारी धरती को बहुत ही सुंदर बना देती है। कृषका हलेन भूमि कर्षन्ति, किसान हल से भूमि पर जो धरती है उस पर क्या है, खेती करते हैं, बीजानी वपंती और बीज बोते हैं। खेती करने के लिए पानी की जरूरत होती है तो वर्षा ऋतु होती है, तो अब क्या करता है किसान, अपनी खेती को उर्वर बनाता है, उस पर हल चलाता है और फिर क्या करता है, उसमें बीज बोता है। अस्मिन् काले संपूर्ण भारतवर्षे विविधा उत्सवा भवन्ति। इस काल में, इस समय में संपूर्ण भारतवर्ष से, पूरे भारतवर्ष में अनेक उत्सव होते हैं, अनेक त्योहार होते हैं इसमें। स्त्रिय दोलना नाम आनंदम अनुभवन्ति, गाय गीतानि गायन्ति च। जो स्त्रियां होती है वो क्या है, धोलना नाम झूला डालती है, पेड़ों पर झूला डालती हैं, उस पे झूलती हैं और आनंद अनुभव करती हैं, बहुत ही ज्यादा खुश होती हैं और गीत गाती हैं। झूलते झूलते क्या है वो गीत गाती हैं। कौन सी ऋतु में? वर्षा ऋतु में। यदा आश्विन कार्तिकः मासौ च आगच्छत् तदा शरद ऋतुः आगच्छति। जब आश्विन और कार्तिक महीना आ जाता है तब आती है हमारी सर्दी की ऋतु।
चंद्रे धवल चंद्रिकाएँ संपूर्ण जलस्थलम आलौकिकम आनंदमयम करोति। तब क्या होता है, जो चाँद है, चाँद की कैसी चांदनी होती है? सफेद चांदनी होती है। चाँद अपनी सफेद चांदनी को पूरे जल स्थल पर फैला देता है और वो क्या है, एक दृश्य अलौकिक, देखने में ही बहुत ही ज्यादा सुंदर दिखता है। जब चंद्रमा की किरणें पानी पर पड़ती हैं तो क्या है, पानी क्या बहुत चमकने लगता है, जो कि बहुत ही अलौकिक होता है, जिसमें हम बहुत अच्छा अनुभव करते हैं। अस्मिन् ऋतु संपूर्ण भारत उत्सवेषु निमग्ना भवतु। इस ऋतु में संपूर्ण भारत, जो पूरे भारत का जो उत्सव है, सब इसमें मगन हो जाते हैं इस ऋतु में। यदा माघ से पोषे मासो आगच्छत, जब माघ और पौष का महीना आता है, तदा हेमंत ऋतु, तब आती है हमारी हेमंत ऋतु। अस्मिन् ऋतु महान शीत पत्ती, इस ऋतु में बहुत ही ज्यादा ठंड होती है। जना ऊर्णा वस्त्राणि धारयन्ति, लोग ऊनी कपड़े पहनते हैं, ठंड से बचने के लिए ऊनी कपड़े पहनते हैं बहुत सारे। ते पुष्ट सुस्वादु भोजन से खादंती, वे पौष्टिक और स्वादिष्ट भोजन खाते हैं, क्योंकि गर्मियों में तो पसीना बहता रहता है, गर्मियों में इतना अच्छा खाना खा नहीं पाते। सर्दियों में आती हैं अच्छी अच्छी सब्जियां, तो सब क्या है, बहुत अच्छा अच्छा खाना खाते हैं जो कि पौष्टिक होता है। ऐसे समय निशा दीर्घा भवंती, इस समय जो रात है वो क्या बड़ी होती है, रातें बड़ी हो जाती हैं और दिन छोटे हो जाते हैं। छात्रा रात्रिषु परीक्षो उत्तीर्णम कठिनम परिश्रम कुर्वन्ति, तो रातें लंबी होती हैं जो कि विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छी बात होती है। विद्यार्थी क्या है, रात में जगकर अपनी परीक्षा की तैयारी करते हैं, कठिन परिश्रम करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं छात्र। यदा माघ है फाल्गुन मासो आगच्छत, जब माघ और फाल्गुन का महीना आता है, तथा शिशिरा ऋतु आयति, तब आती है हमारी शिशिर ऋतु। अस्मिन् ऋतु शीतः शुष्कः पवनः प्रचलन्ति, इस ऋतु में ठंडी और सूखी हवा चलती है। शिशिरेन जना कंपिता भवन्ति, शिशिर में लोग कांपते हैं। वृक्षाणां पत्राणि जीर्णानि भूत्वा पृथिव्यां पतन्ति, वृक्षों पर पत्ते जो पुराने हो जाते हैं, पेड़ों के पत्ते, वो क्या है, नीचे धरती पर गिर जाते हैं। अस्मिने ऋतु मकर संक्रांति पर समायति, इस ऋतु में ही आती है हमारी मकर संक्रांति का त्योहार।
तस्मात् कालात् सूर्य उत्तरे पथगामी भवति। वसंतगामनस्य प्रसन्नताया जना पीत वस्त्राणि धारयन्ति, होली का उत्सव च कुर्वन्ति। जब मकर संक्रांति होती है तब क्या होता है, उस समय सूर्य उत्तर पथगामी, सूर्य उत्तरायण में होता है और उस दिन होती है हमारी मकर संक्रांति जनवरी के महीने में। वसंतागमन से, वसंत के आगमन से प्रसन्नताया जना, लोग खुश होकर पीत वस्त्राणि, पीले वस्त्र पहनते हैं और होली का उत्सव मनाते हैं। वसंत ऋतु आती है उस दिन हम पीले वस्त्र पहनते हैं और उसके बाद आती है हमारा होली का त्योहार, जो कि हम सबको बहुत अच्छा लगता है। क्यों? होली होता है रंगों का त्योहार, जो सब बच्चों का, बूढ़ों का, जवानों का, सबका क्या है, बहुत ही प्रिय होता है। तो इस पाठ के माध्यम से बेटा हमने पढ़ा छह ऋतुओं के बारे में कि सभी ऋतुओं का अलग-अलग महत्व है और सभी ऋतुओं का राजा कौन है, वसंत ऋतु। तो आप सबको सारी ऋतुओं की अच्छी से जानकारी होगी होगी तो आप एक बार और इसका अभ्यास बेटा अवश्य करें।